कहिए कैसे हैं आप? जहाँ सड़कों पर दिन भर इतना ट्रैफिक, इतनी भीड़ भाड़, इतना हो हल्ला रहता है ना, वहीं अगर सुबह सुबह उन्हीं सड़कों पर सुबह सुबह निकल जाएंगे ना तो हम देखते हैं एक अलग ही तरह का माहौल। माहौल होता है स्कूल जाने वाले बच्चों का, स्पेशली जैसे होता है ना सात से आठ के बीच में एक अलग ही नज़ारा होता है। अलग अलग स्टॉप पे बच्चे खड़े होते हैं, अलग अलग यूनिफॉर्म में होते हैं, कहीं स्कूल बस दिख रही है, कहीं ऑटो दिख रहा है, कहीं बच्चा स्टॉप पे खड़ा हुआ है, कहीं बच्चा भाग रहा है हाथ में ब्रेड लेके, कहीं परांठी को रोल करके भाग रहा है कि बस स्टॉप पे पहुंचना है, कहीं मम्मी भाग रही है, <laughs> अरे बॉटल भूल गए, अरे डायरी भूल गए, इस तरह का माहौल देखने को मिलता है। अब बात ये आती है कि जो बच्चे स्टॉप पे खड़े हैं वो तो हैं ठीक, पर जो बच्चे भाग रहे हैं यानी लेट हो गए और जिनके पीछे मम्मी भाग रही है, जो सामान भूल गए, ये क्यों होता है? ये इसलिए होता है कि वो लेट उठते हैं। अब बच्चे लेट क्यों उठते हैं, कैसे करें कि वो समय पे उठें? अब हमारे सामने ये प्रश्न आता है कि किस तरह से बच्चों को समझाएं कि वो समय पे उठें। तो चलिए आज इसी बारे में बात करते हैं कि बच्चे समय पर कैसे कैसे उनको मोटिवेट करें, किस तरह से समझाएं कि वो समय पे उठें और स्कूल के लिए लेट ना हो। तो इसके लिए हमें ये देखना चाहिए सबसे पहले कि बच्चे की नींद कितनी हुई है, क्योंकि आम तौर पर जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं ना, जो बिल्कुल ही छोटे बारह महीने के होते हैं, जैसे एक साल का बच्चा हुआ, तो उनको नींद चाहिए होती है पूरे बारह घंटे की। और जो बारह साल तक के होते हैं बच्चे, पाँच से बारह साल तक के बच्चे होते हैं, उनको नींद चाहिए होती है कम से कम नौ से और दस घंटे की। तो बच्चे की नींद पूरी हुई नहीं हुई, ये चीज़ भी बहुत देखनी ज़रूरी है। तो इसके लिए बच्चे की नींद के लिए हम चलते हैं एक दिन पहले, जैसे कि रात के समय। तो बात करते हैं रात की, रात की यानी कि उनके सोने के टाइम की, स्लीपिंग टाइम की। तो इस बात का बहुत ज़रूरी ध्यान देना है कि हमें एक टाइम फिक्स करना है, जैसे साढ़े आठ हुआ या नौ हुआ, जो भी आपको कन्वीनियंट है उस समय बच्चे को सोना ही है। अच्छा, सोने का मतलब ये नहीं होता कि टीवी चल रहा है और हम लेट गए, देखते देखते सो जाएंगे, या मोबाइल कर रहे हैं या वीडियो गेम कर रहे हैं, लेटे लेटे वीडियो गेम कर रहे हैं कि चलो सो जाएंगे, ये नहीं। सोने का मतलब है सोना यानी आंखें बंद, लाइट बंद। लाइट में आप ज़ीरो what का बल्ब लगा सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। जो भी आपको कन्वीनियंट हो कि बच्चा सोते हुए डरता है या कोई और बात है, तो आप हल्का सा बल्ब, हल्की सी लाइट रूम में रहे, ये चीज़ कर सकते हैं। आप कहानी सुना सकते हैं कि कहानी सुनाते सुनाते बच्चे सो जाएं, पर इस तरह से कि भाई बच्चा चलो टीवी देख रहा है, टीवी देखते देखते सो जाएगा, ये नहीं फिर पता नहीं कितनी देर में सोता है नहीं सोता, क्या कर रहा है। तो इसलिए आंखें बंद। और एक बार ये हम करना शुरू करेंगे ना, थोड़ा टाइम ही लगता है इस बात को, पर अगर हमने मान लीजिए साढ़े आठ का टाइम बना लिया कि साढ़े आठ बजे आपने सोना है, बेड पे जाना है और आंखें बंद करनी है, तो हमेशा बच्चे को साढ़े आठ बजे ही नींद आएगी, क्योंकि वो टाइम उसका फिक्स हो गया। जैसे होता है ना हमारे खाने का टाइम फिक्स होता है कि जैसे दो ढाई बजे हमें एकदम से भूख लगती है, या ब्रेकफास्ट के मतलब जो हमारा टाइम फिक्स होता है ना उस समय तो वो होता ही है।
तो इसलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि हमें उसके सोने का टाइम फिक्स कर देना चाहिए कि इतने बजे आपकी आईज़ क्लोज्ड होंगी ही होंगी। और सोने से पहले ऑर्गेनाइज्ड रहें। ऑर्गेनाइज्ड कैसे रहें कि जब हम सोने वाले हैं, जैसे ये पेरेंट्स का, मम्मी का, ये सबकी मिली-जुली भूमिका होती है कि सब मिलके करें कि क्या कि यूनिफॉर्म एक तरफ रख लें कि यूनिफॉर्म एकदम तैयार है, शूज़ तैयार है, सॉक्स तैयार है, टाई, बेल्ट, बैग सब कुछ तैयार है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ तैयार है, ताकि सुबह एकदम से हबड़ा दबड़ी ना हो कि ये क्या हो गया। अच्छा, उसी के साथ साथ एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि जो मदर्स हैं, पेरेंट्स हैं, बच्चों की एक बार डायरी चेक कर लें कि उन्होंने सारा होमवर्क किया है कि नहीं, अपना लर्न वर्क किया है कि नहीं, कहीं पे कोई साइन कराना तो नहीं रह गया, कहीं पे उसका कोई टेस्ट तो नहीं है कल, ये सब चीज़ें पहले ही कंफर्म कर लें। उससे क्या होता है कि कई बारी जैसे मान लो एक बच्चा है, उसका टेस्ट है कल, क्लास टेस्ट है, उसने तैयारी नहीं की हुई, तो सुबह वो उठता नहीं है, उठेगा नहीं, बहाना बनाएगा, पेट दर्द हो रहा है, गला दर्द हो रहा है, ऐसे झूठ मूठ के होते हैं ना कि जब टेस्ट नहीं देना, तैयारी नहीं है। और जहाँ पे बच्चे ने सारा होमवर्क किया हुआ है, सारा लर्न वर्क किया हुआ है, सारी तैयारी की है, फिर तो बहाना बनाने का कोई सीन ही नहीं है, वो तो सुबह खुद ही उठेगा। तो ज़रूरत इस बात की होती है कि बच्चा सारा सब कुछ मतलब वही ऑर्गेनाइज वे में कि भाई सारा होमवर्क वगैरह किया हो, स्कूल बैग तैयार हो और आपकी तरफ से सारी यूनिफॉर्म वगैरह सब कुछ एकदम तैयार हो, ताकि जब सुबह उठे तो कोई हबरा दबड़ी ना हो। फिर सुबह सुबह बच्चों को नेचुरल वे से उठने दें। एक बार एक बार कोशिश करें कि जैसे हमारा सोने का टाइम फिक्स है ना, ऐसे हमारा उठने का है। जैसे मान लीजिए अलार्म लगाया हुआ है पौने छः बजे का कि पौने छः बजे उठना है, तो उस समय हम एकदम से उठाने की बजाय हम क्या कर सकते हैं, हल्के से कर्टन्स हटा सकते हैं, क्योंकि ना जैसे बाहर चिड़ियों की चहचहाट, हल्का सा ना आ, आ, मतलब वातावरण बदलने लगता है, जैसे हल्की सी ठंडक और बाहर हल्का सा शोर शराबा, जैसे एकदम से पिन ड्रॉप साइलेंस होती है सारी रात की, फिर कभी अखबार वाला आ रहा है, कभी दूध वाला आ रहा है, कभी कोई ऑटो जा रहा है, अलग अलग थोड़ी थोड़ी सी ना आवाज़ आनी शुरू हो जाती है। तो हमें क्या करना चाहिए कि ना या तो कर्टन हटा देना चाहिए ताकि थोड़ी सी लाइट आए बाहर की कि भाई दिन निकल गया। बच्चे को मतलब एक तरह से अलर्ट करना होता है कि अब सुबह होने वाली है, अब आप उठने के लिए तैयार हो जाओ, तो वो उस वे से नेचुरल वे में उसको उठने दीजिए। इसी में एक बहुत ज़रूरी बात यह है कि खुश रहिए। सुबह का माहौल इतना खूबसूरत, इतना साफ सुथरा, इतना स्वच्छ होता है ना, हमें वैसे ही बनाए रखना। हम क्या करते हैं कि सुबह जल्दी उठने के चक्कर में कि लेट हो जाएगा, लेट हो जाएगा, गुस्सा भी करते हैं, झगड़ा भी हो जाता है, सुबह सुबह ही तनाव का माहौल बन जाता है। तो थोड़ा सा थोड़ा सा रिलैक्स रख के, थोड़ा सा आप मतलब पेरेंट्स खुद थोड़ा सा, जैसे छः बजे का टाइम है तो पौने छः बजे उठ जाइए, ताकि खुद भी अपने आप को एक बार प्रिपेयर कर लें, फिर खुद फ्रेश हो जाएंगे, फिर बच्चों को उठाएं और आराम से, बिल्कुल आराम से।
जैसे उसको आवाज़ दे ली, आपने कर्टन हटा दिया, बाहर की लाइट आ रही है, अब की भी उठो, सुबह हो गई, उठ जाओ, लेट हो जाओगे, एक बार ये बोल दिया, फिर नहीं उठ रहा तो उसको हक करना है, उसके बालों को सहलाना है, गुड मॉर्निंग बोलना है उसको, मेरा मतलब बच्चे को प्यार करना है, और आज तो क्या क्या काम है, इस तरह से बच्चे को एनकरेज करना है उठने के लिए। उसके कान में बोलना है कि देखो मैंने अभी पापा को नहीं उठाया, अभी बाथरूम खाली है, अभी भाग सकते हो अब बाथरूम। तो इस तरह से उसको प्यार से कहने का मतलब ये है कि सुबह सुबह ही अगर हम बहुत टेंस्ड माहौल बना लेंगे, तनाव वाला बना लेंगे, तो सारा दिन आपका भी खराब, बच्चे का भी खराब। तो आराम से, बिल्कुल ठंडे दिमाग से, उसने भी सारा दिन बहुत अच्छा बिताना है, आपने भी बहुत अच्छा बिताना है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि एकदम आराम से। हाँ, तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। आप देखिए अलार्म लगा सकते हैं कि भाई अलार्म को बेड से थोड़ा सा दूर रख दीजिए कि भाई आपने ही बंद करना है और वो उठ के करेगा, फिर अलार्म बज रहा है, बजे जा रहा है, बजे जा रहा है, तो वो उठ के करेगा। या फिर म्यूज़िक लगा सकते हैं। आ, मतलब इसमें ना कई बार क्या होता है कि एक बार देखिए, एक बार की आदत होती है, एक बार आदत हो जाए ना फिर दिक्कत नहीं है। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि जैसे म्यूज़िक चला दिया, म्यूज़िक चलाने के बाद आप उनको ये बोलना है, आपने बोल के रखना है बच्चों को कि ये म्यूज़िक सिर्फ दो या तीन मिनट चलेगा, इस बीच में आपने बिस्तरा छोड़ देना है, बेड छोड़ देना है, फिर आप कुछ भी करो पर बेड पे नहीं रहना। और अगर ये चीज़ आपने तीस दिन की म्यूज़िक के साथ अगर आप उठ गए और ये तीस दिन किया, फिर जो आप कहोगे, जैसे बच्चे की रिक्वायरमेंट है कि उसको गिटार चाहिए या कुछ भी, उसको पिकनिक पे जाना है, उसको मनाना है कि भाई मेरे को जाना है, अगले महीने पिकनिक है, कुछ भी जो भी बच्चा चाहता है ना वो पूरा होगा। पहले से ही रख दो कि अगर जैसे एक चार्ट बना लिया और इसमें अगर आपने पूरे के पूरे तीस दिन या इकतीस दिन आप बिल्कुल टाइम से उठ गए, म्यूज़िक के टाइम पे उठ गए, तो आप पक्का, मतलब एक तरह से रिश्वत ही है, पर ये रिश्वत बुरी नहीं है। इस तरह से ना बच्चे को मोटिवेट करने के लिए कि सुबह उठना है, सुबह उठना है, इसलिए हम इस तरह से कर सकते हैं। या एक चीज़ और कर सकते हैं, देखिए अलार्म हो गया, एक म्यूज़िक हो गया, एक आप खाना बना दीजिए बढ़िया सा। कई बार होता है ना बच्चे को बहुत अच्छा लगता है, जैसे मान लीजिए आपने पाव भाजी बनाई है, उसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है और वो बच्चा एकदम से खुशबू से ही उठ जाएगा। <laughs> या उसको कान में जाके उसको बोलो आपकी पाव भाजी तैयार है, ब्रेकफास्ट तैयार है, और लंच में भी मैंने यही रखा है, टिफ़िन में भी यही रखा है आपने, तो फिर फटाफट वो आ, मतलब उठेगा ही। होता ही है, जैसे खुश पसंद की चीज़ होना, जैसे आलू की परांठी है, इतनी अच्छी खुशबू आ रही है तो बच्चा <laughs> एकदम से छलांग मार के उठता है कि अच्छा आज ब्रेकफास्ट में ये है, तो चलो। इस तरह से भी हम बच्चों की पसंद की चीज़ें बनाकर भी उनको उठा सकते हैं। बच्चों को इसी के साथ साथ ना जैसे हम रात को ही ये समझा सकते हैं कि नींद की कितनी इंपॉर्टेंस है, अच्छी नींद लेना, गहरी नींद लेना, ताकि हमारा सारा दिन अच्छा रहे, हम फ्रेश रहें। और जहाँ पे नींद अच्छी नहीं होगी वहीं पे हम सारा दिन थके थके रहेंगे, उदास उदास चुप चुप से रहेंगे। इसलिए नींद अच्छी लेना बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें बच्चे को अगर हम गाइड करते रहेंगे ना तो भी बहुत फ़र्क पड़ता है। फिर इसी के साथ साथ जैसे मैं बात कर रही थी कि बच्चे को कई बार हम थोड़ा सा मोटिवेट करने के लिए, एनकरेज करने के लिए थोड़ा सा उसको रिश्वत भी दे दें तो भी चलेगा। वो इस तरह से है कि जैसे मान लीजिए कि वो साढ़े छः बजे उठता है और सवा सात तक वो उसको स्टॉप पे पहुंचना है। इस बीच में अगर उसने सारा काम, जैसे कि साढ़े छः बजे उठ के वो उसने ब्रश कर लिया, पौने सात तक वो नहा लिया, सात बजे उसका ब्रेकफास्ट हो गया और सवा सात बजे वो स्टॉप पे खड़ा है, ये सब चीज़ें एकदम राइट टाइम पे हो रही हैं और वो टिक मार रहा है, मतलब एक चार्ट बना हुआ है उस पर उसने टिक लगा रहा है, वो हर रोज़ टिक लगा रहा है, तो महीने के एंड में उसको जो भी उसका रिवॉर्ड हो वो आप दीजिए। इससे क्या है कि एक बार एनकरेजमेंट मिलती है, पर फिर वो जो आदत बन जाती है ना, वही जैसे जो सोने का टाइम है, अगर हमने साढ़े आठ बजे सोने का टाइम रखा है तो ऑटोमेटिकली हमें आंखें बंद होनी शुरू हो जाएंगी अगर हम इस चीज़ को रेगुलर रखेंगे। पर ज़रूरत ये है कि बच्चे को इसके लिए एनकरेज भी करना है, मोटिवेट भी करना है ताकि वो करता रहे। और इसी के साथ साथ एक बहुत ज़रूरी, सबसे ज़रूरी बात वो ये कि पेरेंट्स को रोल मॉडल बनना चाहिए। पेरेंट्स को इस तरह से रोल मॉडल बनना चाहिए कि बच्चे उनको फॉलो करें। बहुत सारे पेरेंट्स, स्पेशली मदर्स की अगर मैं बात करूं तो मदर ये कहती है हमारी तो आंख ही नहीं खुलती सुबह, हमें तो सुबह सुबह इतनी सुस्ती रहती है। वही चीज़ बच्चा देख रहा है, जब मदर की आंख नहीं खुलेगी तो वो बच्चे को <laughs> एक्टिव कैसे बनाएगी, खुद ही सुस्त रहेगी तो बच्चे को कैसे मोटिवेट करेगी। तो पेरेंट्स को इसके लिए रोल मॉडल बनना चाहिए, उनको खुद सुबह जल्दी उठना चाहिए। पेरेंट्स समय पे उठ के एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल सेट कर सकते हैं बच्चों के सामने। तो ये तो थे कुछ पॉइंट्स कि आ, किस तरह से हम बच्चों को एनकरेज कर सकते हैं कि सुबह वो उठें, टाइम से उठें, लेट ना हो और समय पे स्कूल जाएं। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं? ये तो मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे और आसपास जो देखते हैं उसके बेस पे बोल रही हूँ। आप बताइए आप क्या सोचते हैं कि बच्चों को अगर सुबह उठाना हो तो हम किस तरह से उठाएं, क्या चीज़ हो सकती है, फिर हम वो सबके साथ शेयर करेंगे। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी कर लीजिएगा। ठीक, बाय।